जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह के दो दिन 21 मार्च और 22 मार्च के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपका सुख दुख कैसे रहेंगे, आपका प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन और आपका सामाजिक जीवन कैसा होगा, करियर, आपका व्यापार, आपका बिजनेस, नौकरी, ये आपका कैसे रहेगा और शिक्षा स्वास्थ्य कैसे रहेंगे। तो सभी बातों के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल से जुड़ जाएं, घंटी के बटन को भी दबा दें, इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं कि इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र होगा, क्या योग बनेंगे। 21 मार्च की बात करते हैं। 21 मार्च कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है, सुबह सात बजकर पचपन मिनट तक, उसके बाद त्रयोदशी लग जाएगी। इस दिन घनिष्ठ नक्षत्र रहेगा। सिद्ध नाम का योग बन रहा है जो साढ़े बारह बजे तक है दोपहर तक, उसके बाद साध्य नाम का योग बनेगा। ये शनिवार का दिन है। सूर्य मीन राशि में है और चंद्रमा कुंभ राशि में है। 22 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है जो सुबह सात बज दस बजकर सात मिनट तक रहेगी, उसके बाद चतुर्दशी लग जाएगी। ये इस दिन शतभिषा नक्षत्र है, साध्य नाम का योग बन रहा है दोपहर एक बजे तक, उसके बाद शुभ नाम का योग बनेगा। चंद्रमा कुंभ राशि में ही है और सूर्य मीन राशि में है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इसी के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो है राशिफल ये चंद्र राशि पर आधारित है और देखिए चंद्रमा की स्थिति की अगर हम बात करें तो चंद्रमा आपके पंचम भाव में है। पंचम भाव यानी कुंभ राशि में चंद्रमा, जहाँ कोई पाप कतरी ग्रह नहीं है। और ये पंचम भाव जो होता है ये संतान का भाव होता है, बुद्धि का भाव होता है और देखिए इसको धन का भाव भी, लक्ष्मी का भाव भी इसको कहा जाता है। तो यहाँ एक तो चंद्रमा की स्थिति अच्छी है क्योंकि उसके लिए यहाँ कोई पाप ग्रही दोष नहीं है, कोई उसके बल को नहीं रोक रहा है। तो चंद्रमा अपनी पूर्ण स्थिति में होंगे जो कि मन के कारक हैं। तो आपके लिए इस दिन देखिए कुछ लाभदायक स्थितियां बन रही हैं और कुछ आपको सावधानियां भी रखनी होंगी। सबसे पहले हम आपके करियर के बारे में बात करते हैं। ये जो समय होगा, अगर हम इस समय की बात करें तो देखिए ये आपके मार्ग में आने वाली चुनौतियों को स्वीकार करने के लिए होगा। यानी अगर आपके जो कार्य क्षेत्र है, जो आप बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं, कुछ वहाँ परेशानियाँ आ रही हैं, कुछ चुनौतियाँ आ रही हैं, तो देखिए उनको स्वीकार आपको करना होगा। उनसे घबराएं नहीं, ये ना सोचें ये क्या हुआ, ऐसे कैसे हो गया। उनको आप स्वीकार करें, उनसे आप आगे निकल जाएंगे। इससे आप अपने नवीन विचारों का प्रयोग कर पाएंगे और उनसे आगे निकलने के रास्ते भी खुद ही ढूंढ पाएंगे। ध्यान रखें कि आपके पिछले अनुभव से आप यहाँ तक पहुँचे हैं, वैसे ही अपनी इस सफलता से भी आपको आगे बढ़ते जाना है और आप, आप आगे बढ़ेंगे भी।
साथ ही दूसरों के ऊपर उठने के लिए आपको अपनी कला में सुधार लाना चाहिए। देखिए, जो तुला राशि के जातक होते हैं बेहद कलात्मक होते हैं। उनके अंदर एक ऐसी प्रतिभा छुपी होती है, एक ऐसी कला छुपी होती है जिसका प्रयोग यदि वो अपने जीवन में करते हैं तो वो उनके बहुत काम आ सकती है। तो ऐसी ही कला को आपको प्रयोग करना है। और अगर हम आपके व्यवसाय की बात करें, वित्तीय स्थिति, आर्थिक स्थिति की बात करें, तो देखिए आपके व्यवसाय में वृद्धि हुई है, लेकिन आप उसके अनुरूप अधिक तेज काम नहीं कर पा रहे हैं। और हाल ही में जो अगर आपने कोई निर्णय लिए हैं, कुछ ठोस कदम लिए हैं, तो वो आपके बहुत फ़ायदेमंद रहेंगे। आपके जो निर्णय लिए गए हैं वो आपके बेहद काम आने वाले हैं। इन दिनों आप हालांकि देखिए आपको कुछ शारीरिक परेशानी ज़रूर हो सकती है, दर्द वगैरह ऐसी परेशानी हो सकती है, तो ऐसे समय में आपको थोड़ा-थोड़ा आराम बीच में ज़रूर करना चाहिए अगर आप ऐसा अनुभव कर रहे हैं। अगर आपके हम आय की रूप में देखें तो आय के दृष्टिकोण से तो ये समय आपके लिए उपयुक्त है। आपकी आय अच्छी बनी रहेगी, रुकेगी नहीं, आय आपकी बनी रहेगी और आप अपने काम की गति को भी बढ़ाएंगे, आपके काम करने की गति भी बढ़ेगी। और आपको ये जानकर प्रसन्नता होगी कि देखिए आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो सुधरी हुई है, बैंक में नकदी पड़ी हुई है। तो ये जो समय होगा आपके लिए इस तरह की आत्मविश्वास में वृद्धि करने वाला समय तो ज़रूर रहेगा। परिवार में इन दिनों में आप बहुत अच्छा समय बिताएंगे, अपने परिवार वालों को वक्त भी देंगे और परिवार के साथ बैठकर आपको अच्छा भी लगेगा। कुछ ज़रूरी बातें होंगी जिनको आप सुलझा पाएंगे, कुछ ऐसे परिवार के साथ मिलकर कुछ ज़रूरी निर्णय भी आप ले पाएंगे। तो समय तो काफ़ी अनुकूल आपके लिए देखिए बना हुआ है। वैसे भी पंचम भाव के चंद्रमा है तो यहाँ आपके आ, संतान के लिए भी अच्छा समय है और संतान के ऊपर कुछ, कुछ खर्चे करने का योग भी आपके लिए बना हुआ है। इस समय अवधि में देखिए अगर भाई बहनों के साथ आपकी कोई दिक्कत चल रही थी तो जो आपको परेशान किए हुए थे, तो ये समय होगा कि आप अपने भाई बहनों के साथ अपने रिश्तों को सुधारें। आप ऐसे टॉपिक पर बात करें ताकि आपके रिश्ते सुधर सकें। इस समय अवधि में आप में जो नेतृत्व कौशल है वो आपके बिजनेस के मामले में बहुत काम आने वाला है और दिल के मामले में भी अच्छी तरह से सेवा प्रदान करने वाले हैं। आप कहीं जाकर किसी संस्था से जुड़ सकते हैं, कुछ मामलों में अपने सेवा आप दे सकते हैं जो आपके लिए खुशी का अनुभव करने वाले होंगे। आपकी मेहनत आपको पहचान के साथ साथ प्रशंसा दिलाएगी और देखिए वित्तीय लाभ भी दिलाएगी। बस आपको धैर्य रखना है और प्रयासों को करते रहना है। आप जो भी करेंगे उसमें आप विजयी ज़रूर होंगे, क्योंकि इस समय भाग्य आपके साथ चल रहा है। पांचवा भाव क्योंकि लक्ष्मी का भाव भी होता है, तो लक्ष्मी भी आपसे प्रसन्न है और आपके लिए धन आने के रास्ते भी सुगम हैं। यानी धन आने के जो रास्ते हैं उनमें कोई परेशानी नहीं दिखाई दे रही है।
इस समय व्यवसायियों को जो बिजनेस करते हैं उनको थोड़ी सी सावधानी रखनी है, जल्दबाजी में कोई भी निर्णय नहीं लेना है। और जो अभी अगर आपने अपने व्यवसाय में कुछ परिवर्तन किया है, कुछ नया आपने उसमें ऐड किया है, तो देखिए ये आप पे पूरी तरह से निर्भर करता है कि आप अब इन चीज़ों को कैसे मैनेज करते हैं और आप में ये काबिलियत भी है कि आप मैनेज अच्छे से कर पाएंगे, तो इसका ध्यान आपको ज़रूर रखना है। अब हम बात कर लेते हैं लव लाइफ की। तो देखिए लव लाइफ की देखें तो ये समय तो रोमांच से भरपूर रहेगा। मनपसंद किसी रेस्टोरेंट में जा सकते हैं और चांदनी रात में सैर का आनंद भी ले सकते हैं। यानी जो प्रेम के लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो आप इस समय करना चाहेंगे। वैसे भी तुला राशि जो होती है वो काफ़ी प्रेम करने वाली होती है, क्योंकि शुक्र की राशि है तो बड़ी पूरी तरह से समर्पित होती है। ये प्रेम संबंध की बात करें तो अगर देखिए आप किसी रिश्ते में हैं तो आपके लिए अच्छा होगा कि अपने प्रेमी की तारीफ़ करना बिल्कुल ना भूलें, चाहे आप मेल हैं चाहे फीमेल हैं, क्योंकि वही है जो आपको हमेशा समर्थन करता है और आपके लिए कुछ भी कर सकता है। इसीलिए उसकी तारीफ़ आप समय समय पर करते रहें, वो बेहद खुश रहेगा और आपका रिश्ता ऐसे ही काफ़ी मजबूत बना रहेगा। ये समय देखिए विद्यार्थियों की अगर हम बात करें तो विद्यार्थियों के लिए ये समय अच्छा है और आप अपनी एजुकेशन पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें और घर में ही आप ज़्यादा रहें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। संतान की सेहत का आपको थोड़ा सा ध्यान ज़रूर रखना है। संतान को कुछ परेशानी हो सकती है इस समय। और देखिए किसी बात पर आप अपनी संतान के प्रति कुछ गुस्सा दिखा सकते हैं जिससे आपको चिंता हो सकती है, तो थोड़ा सा संयम आपको रखना होगा। उसकी स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए उनके स्वास्थ्य का आप ज़रूर ध्यान रखें। घर से बाहर बच्चों को लेकर बिल्कुल ना जाएं, घर से बाहर बच्चों को बिल्कुल ना निकालें। खासतौर से जो 22 मार्च का दिन है उस दिन तो ज़रूर, क्योंकि देखिए हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने भी ये बोला है और ये हम सभी का कर्तव्य है कि हम उनके साथ रहकर अपने देश के लिए इस बीमारी से, जो ये एक बीमारी है, उससे लड़ने में एक दूसरे की मदद करें। तो मेरा भी देखिए हमारे चैनल की तरफ से आप सभी से निवेदन है कि 22 मार्च के दिन सभी लोग अपने घर में रहकर वक्त बिताएं। अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो ही अपने घरों से बाहर निकलें, वरना सुबह से रात तक आप अपने घर में ही रहें। सहयोग करें एक दूसरे को, क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा सहयोग की भावना है और सहयोग आप अपने घर में रहकर कर सकते हैं। ऐसी जगह जाने से बचें जहाँ भीड़ भाड़ है और बच्चों को ख़ास तौर से बचाएं। सबका आप ख्याल रखें और अपने आपके घर के जो बुज़ुर्ग हैं उनका आपको विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि बुज़ुर्गों के लिए तो ये जो एक जो एक समय है ये उपयुक्त नहीं है। तो कहीं भी बाहर ले जाने से आपको बुज़ुर्गों को ज़रूर बचाना है।
अगर आपको कोई मेडिसिन वगैरह लेनी है तो आप वो मंगा सकते हैं या लेकर आ सकते हैं, लेकिन अपने घर के बुज़ुर्गों को बाहर बिल्कुल भी ना निकालें, उनको घर में ही रखें। और आप भी इस दिन अपने परिवार के साथ वक्त बिताएं, पूरा दिन घर पर रहें, उनके साथ वक्त बिताएं, कुछ ज़रूरी बातें आप कर सकते हैं। तो ये जो समय होगा ये सहयोग देने का भी है अपने देश को, और देखिए अपनों के साथ वक्त बिताने का भी है। तो इस दिन का आपको पूरा पूरा सम्मान के साथ घर में रहकर ये बिताना है। हमारी तरफ से भी आपके लिए यही प्रार्थना है। तो दोस्तों ये था दो दिन का राशिफल। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।